और एक बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं भारतीय जर्णता पार्टी के विधायक विने शाक्य की बेटी ने एक वीडियो जाली करके अपने चाचा और नेता देवेश शाक्य पर निशाना साधा है विने शाकी की बेटी रिया शाकी ने आरुप लगाया है कि उनके चाचा देवेश शाक्य जवर्दस्ती उनके पिता विने शाकी को उठाकर लखनो समाजवारी पार्टी में शामल कराने के लिए लेकर गए हैं जबकि हम पक्के भाशपाई हैं तो आप ये भी देखिए कि चुनाब में ये भी हो रहा है जो लोग पार्टी को छोड़ना नहीं चाते उन पर दबा भी बनाया जा रहा है बीजी पी विरायक विने शाकी की बेटी का बड़ा बयान सामने आया है सभी लोग को अपकत करना चाती हूँ कि मैं बिदायक विदुना श्री विने शाक की पुत्री रिया शाक के हूँ मेरे पिता जी को एक मई 2018 को ब्रें स्ट्रोक बड़ा था जिसके बाद उन्हें लखनों के पीजे है अस्पता में भट्री कराया गया था मैं धन्यवा देना चाती हूँ हमारे यशश्वी मुख्यमंद्री योगी आधित तिनाजी का कि उन्होंने उच स्टर्वे डॉक्टर पैरल टीम बना कर मेरे पिता जी का इलाज करवाया और स्वैम मेरे पिता जी को 4-5 पार पीजे है अस्पताल में देखने आए मेरे पिता जी ना तो इस पच तरीके से बातचीत कर सकते हैं और ऑपरेशन होने के बाद उनके सोशलिस और जमझने की शक्ती भी कम हो गई है हम लोग छेतर में भातिय जन्दावाटी के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि चुनाव नजदीक हैं हम लोग छेतर में लगादार लोगों से संपर भड़ा रहे हैं इसी बीच हमारे चाचा श्री देवेशा के वे हमारी दादी मेरे पिता जी को लखनों लेकर चले गए हैं इस समय मेरे पिता जी की स्तिती ठीक नहीं है वे कहा हैं किस हालत में हमें कोई जानकारी नहीं है